ओम गणेश, हर हर महादेव, जय सियाराम, जय हनुमान और हरिओम। मंत्र शक्ति के विषय में, mantra sadhna के विषय में या उस मंत्र को सफल होने या असफल होने के विषय में आप लोगों ने बहुत बार बहुत सारे प्रश्न या तो मेरे किसी पुराने वीडियो के नीचे भी कमेंट बॉक्स में किए हैं, या तो आप मुझे व्हाट्सअप, ईमेल, जीमेल भी करते रहते हैं कि अगर कोई मंत्र स्तोत्र का आपको फल नहीं मिलता है ऐसा आपको लगता है, क्योंकि आपने जो मंत्र स्तोत्र किए हैं तो आपको पता ही है कि आपने किए हैं या नहीं किए हैं। अगर किए हैं तो आपने कितने हृदय भाव से, प्रेम भाव से किए हैं या नहीं किए हैं, वो आप किसी और कोई और तो आपको देखने नहीं वाला है कि आपके हृदय में क्या भाव से आप कर रहे हैं। आप किसी पे उंगली उठा सकते हो कि शास्त्रों पे उंगली उठाने से अच्छा है कि कभी कभी हम उसमें संशोधन करें कि हमारी कहाँ पर गलती हुई है या हो रही है। सबसे पहले ये खोजिए। यहाँ पर उस विषय में शिवजी क्या कहते हैं कि जब कोई एक मंत्र की आपने अनुष्ठान किया, जैसे मानो किसी ने 1.25 लाख मंत्र का कोई एक मंत्र का अनुष्ठान किया, फिर उसका दशांश यज्ञ, दशांश तर्पण, दशांश मार्जन, दशांश ब्रह्म भोजन, ये भी तो करना होता है ना। ऐसे तो है नहीं कि सीधा ही बस मंत्र गिन लिया, माला कर दी और ऐसे ही हो गया, उसका पूरा विधान होता है। सबसे पहले तो वो समझिए क्या वो आपने किसी ने भी किया था या नहीं किया, वो आप पहले देखिए। अब भगवान आगे ये कहते हैं कि एक बार करने से अगर आपका कार्य सफल नहीं हुआ, दूसरी बार कीजिए, दूसरी बार भी नहीं हुआ, तीसरी बार कीजिए, तीसरी बार अवश्य ही होगा होगा, ऐसा शिव जी का कथन है। अब इस मंत्र के विषय में जो बहुत ही महत्वपूर्ण दो पॉइंट है। पहला पॉइंट, अगर आपको यह मंत्र या आपको कोई भी मंत्र अगर आपको अपने गुरु ने दिया है तो फिर उसमें कोई विधि विधान नामक चीज ही नहीं होती है। गुरु ने अगर आपको ये बोला कि आप ये कीजिए, आपको मैं दीक्षा के स्वरूप में दे रहा हूं, मतलब एक दीक्षा की विधि परंपरा निभाने के बाद, तो फिर उसमें शक्ति आपके पास आ गई। उसमें फिर कोई विधि विधान न्यास अगर करे ना करे कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी गुरु का मंत्र है, पावरफुल है। अब दूसरा क्या है, कभी कभी दीक्षा लेने के बाद भी आप चाहे तो ये कार्य कर सकते हो, या फिर जब कोई मंत्र आपको सफलता नहीं दे रहा है ऐसा आपको लग रहा है, तो किसी भी मंत्र के 10 प्रकार है, मंत्र के 10 संस्कार है, वह 10 संस्कार बारी बारी से करते जाइए, या इसमें से कोई एक संस्कार कीजिए, या मैं कहूँगा कि अगर आप 10 संस्कार चाहो तो 10 कर सकते हो। लेकिन यहाँ पर क्या कहा है कि जब आपका कार्य नहीं हो रहा हो, मंत्र आपको सिद्धि नहीं मिल रही है, आपके कार्य सफल नहीं हो रहे हैं, इप्सित अच्छे कार्य, तो इसमें से आप कोई भी एक प्रयोग अपना सकते हो। अब मंत्र के 10 संस्कार कौन से है, तो सबसे पहला है जनन, दूसरा है दीपन, तीसरा है बोधन, चौथा है ताड़न, पांचवा है अभिषेक, छठा है विमलीकरण, सातवां है जीवन, सातवां है जीवन, आठवां है तर्पण, नौवां है गोपन और 10वां है आप्यायन। ये 10 संस्कार मंत्र के बहुत ही अति आवश्यक है। इसमें से जितने भी आप चाहो किसी एक मंत्र के ऊपर आप कर सकते हो। और मैं यहाँ क्या बात कर रहा हूँ, जो भगवान ने कहा है, ये जो नियम है 10 संस्कार वो मंत्र के लिए है, स्तोत्र, कवच, पाठ आदि के लिए नहीं है। तो वहां पर भी संदेह या कंफ्यूज मत होइएगा। अब यहाँ पर क्या है कि मानिए कोई एक मंत्र आपने लिया है, जैसे मैं अगर कहूँ, एक एग्जाम्पल देता हूँ, गम, एकाक्षरी गणपति का बीज मंत्र गम, अगर ये मंत्र है, अब किसी ने इसका 1 लाख बार जाप किया, फिर भी उसको ऐसा लगता है कि मुझे सफलता नहीं मिली, भगवान ने मुझे ये नहीं दिया, वो नहीं दिया, क्योंकि हमारे पास कंप्लेनों का पिटारा रहता है। तो अगर ऐसी चीज़ आपको लग रही है तो ऐसे में सबसे पहला आपको यह प्रयोग करना चाहिए जनन, कि गोरोचन लेकर कुमकुम या चंदन से भोजपत्र, जो भुर्जपत्र आता है जिसे भोजपत्र कहते हैं, उसके ऊपर एक त्रिकोण दौर के त्रिकोण बना के उसके बीच में उस मंत्र को लिखिए गम, उसके ऊपर बिंदु। इस मंत्र को लिखने के बाद फिर यह मंत्र जनन संस्कार हो जाता है। अर्थात उसमें गम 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 बोले, भुर्ज पत्र के ऊपर वह गम बीज मंत्र त्रिकोण बनाकर लिखे और उसी भुर्ज पत्र के सामने फिर एक माला गम गम की करे, तो वह जो संस्कार है भुर्ज पत्र के ऊपर लिखने के बाद वह बीज मंत्र जागृत होता है। ये सहज और सरल है। फिर बाकी मंत्रों के अनुसार इस जनन प्रक्रिया में फिर मात्रों का वर्ण, अक्षर आदि ये भी लिखने होते हैं, लेकिन वो एक अलग विषय है। आप इतने से भी पर्याप्त रूप में सफलता प्राप्त कर सकते हो। मानिए आपको जनन नहीं करना है तो दूसरा है दीपन। दीपन में क्या है कि हंस, इस मंत्र से संपुटित करके 1000 बार मंत्र का जप करे, यह उसका दीपन संस्कार हो जाएगा। ये बहुत सरल है। जैसे हंस गम हंस, हंस गम हंस, हंस गम हंस, ऐसा 1000 बार गम बीज मंत्र को संपुटित कीजिए। गम के अलावा जो भी आप मंत्र करना चाहते हो उसको भी ऐसी तरह से, ये तो मैं आपको एग्जाम्पल दे रहा हूँ गम मंत्र का। तो 1000 बार करोगे तो यह दीपन हो जाएगा, संस्कार हो गया मंत्र का। फिर तीसरा है बोधन। बोधन में रुम, ह र उम हरुम, हरुम बीज मंत्र से संपुटित करके 5000 बार इस मंत्र का बोधन कर सकते हैं। जैसे हरुम गम हरुम, ह्रूम गम ह्रूम, ऐसे 5000 बार बोलिए तो फिर यह बोधन हो गया। फिर ताड़न, फट से संपुटित करके 1000 बार मंत्र का जप करने से उसका ताड़न संस्कार पूर्ण होता है। जैसे फट गम फट फट गम फट फट गम फट, इस प्रकार से इस मंत्र को 1000 बार बोले तो वह संस्कार हो जाएगा ताड़न। फिर अभिषेकम, तो यहाँ पर मंत्र को नॉर्मल ऐसी ही भूर्ज पत्र का एक टुकड़ा लेकर उसके ऊपर गम लिख दीजिए अनार की शाही से या फिर लाल या फिर काले रंग की शाही से, अनार की कलम से और लाल रंग की या काले रंग की शाही से गम लिख दीजिए भूर्ज पत्र के छोटे से टुकड़े के ऊपर, और उसी के ऊपर ओम हंसः ओम गम, ओम हंसः ओम, ओम हंसः ओम गम, ओम हंसः ओम, ऐसा बोल के सिर्फ एक बार भी अभिषेक कीजिए, वो भुर्ज पत्र वैसे ही पिघल जाएगा। फिर पवित्र जगह पर आप उसका विसर्जन कर सकते हो। तो इस प्रकार से ऐसे बोलते हुए अभिषेक अगर आप करते हैं, और इसमें यह भी प्रमाण है कि एक बार की जगह आप 1000 बार भी अगर इस प्रकार से अभिषेक करेंगे तो अभिषेक संस्कार होने से भी यह मंत्र जागृत हो जाएगा। और कई कई जगह पर अश्वत्थ जो पीपल के पत्ते होते हैं उसके ऊपर भी गम बीज मंत्र लिख के प्रमाण दिया है, लेकिन आप भुर्ज पत्र का प्रयोग कीजिए, वो थोड़ा अच्छा रहेगा। फिर छठा है विमलीकरण। विमलीकरण में क्या है कि मंत्र को ओम स्त्रोम वषट इससे संपुट करना है। ओम स्त्रोम वसट गम, ओम स्त्रोम वसट, ओम स्त्रोम वसट गम, ओम स्त्रोम वसट, इस प्रकार से 1000 बार बोलने से इसका विमलीकरण नामक संस्कार होगा। फिर जीवन, अब यह जीवन हर एक मंत्र में या स्वाहाकार में भी इसका प्रयोग किया जाता है और उसी के ऊपर हमारा भी जीवन चलता है। और वो क्या है, स्वधा वषट, अर्थात जैसे यज्ञ में स्वाहा होता है, यहाँ पर स्वधा है, स्वधा वसट, जैसे स्वधा वसट गम स्वधा वसट स्वधा वसट गम स्वधा वसट, इस प्रकार से 1000 बार जप करने से यह मंत्र जीवन रूप से संस्कार होता है, अर्थात उसका जीवन संस्कार होता है। फिर तर्पण, अब इस मंत्र को अर्थात इसमें और कुछ संपुटीकरण नहीं करना है, गम गम गम। अब एक पीतल या तांबे की थाली लीजिए, उसमें थोड़ा सा दूध, थोड़ा सा पानी, थोड़ा सा घी उसमें मिश्रित कीजिए और उस तांबे की जो थाली है या पीतल की थाली है उसमें अपने हाथों से ऐसे जल लेना है, ऐसे, और अंजलि आगे देनी है, ऐसे जल लेके आगे। लेकिन जब ऐसे हम वह दूध, जल और घी लेते हैं ऐसे करके और ऐसे जब आगे हम छोड़ते हैं तब बोलना है गम तर्पयामि गम तर्पयामि गम तर्पयामि। ऐसा 100 बार तर्पण करने से यह तर्पण संस्कार से मंत्र युक्त हो जाता है। फिर गोपन मंत्र, गोपन मंत्र में बीज है ह्रीम।
ह्रीम, HREEM, ह्रीम, हरीम नहीं और सिर्फ ह्रीम नहीं, हकार साइलेंट होगा जो थोड़ा बहुत आपको सुनाई देगा, ह्रीम। अब इसको क्या करना है, ह्रीम गम ह्रीम, ह्रीम गम ह्रीम, इसको ऐसे 1000 बार जपना है तो वहां पर यह मंत्र का, इस मंत्र का गोपन संस्कार हो जाएगा। उसके बाद है आप्यायन संस्कार। इसमें क्या होता है, ह्रौं गम ह्रौं, HRAUM, ह्रौं गम ह्रौं, ऐसा संपुट करके 1000 बार जपने से इसका आप्यायन संस्कार होता है। और इस प्रकार से यह 10 संस्कार करने से यह मंत्र जागृत हो ही जाएगा। उसके बाद आप इसकी माला कीजिए और फिर इसका प्रभाव देखिए और फिर आप कंप्लेन कीजिए कि काम नहीं हो रहे। लेकिन थोड़ा धैर्य रखना आवश्यक होता है, थोड़े हमारे संचित कर्मों को भी थोड़ा क्षय करना भी पड़ता है। और फिर जाके सबसे बड़ी बात है कि हम अपने इष्ट के प्रति एक श्रद्धा रखें, चाहे कुछ भी हो जाए, हे मेरे भगवान आप मुझे कष्ट दे, दुख दे, लेकिन उस कष्ट को, दुख को सहने की शक्ति दे, चाहे कुछ भी हो जाए मैं आपका साथ नहीं छोड़ूंगा, आपका हाथ नहीं छोड़ूंगा, आप मेरा हाथ कभी मत छोड़िएगा। बस ये भाव होना चाहिए। मतलब जो सुख दे बस उस भगवान की पूजा करे, और कभी-कभी सुख भी देना लेना है तो दुख की भी परीक्षा तो देनी ही पड़ेगी। तो ऐसा चलता रहता है, लेकिन आप बस मूल रूप से अपने भाव कीजिए। और मंत्र शास्त्रों में अवश्य ही इस प्रकार से 10 संस्कार या इसमें से कोई भी एक संस्कार करके भी आप आगे बढ़ सकते हैं। इसके अतिरिक्त ये भी कहा गया है कि जैसे मातृकाओं का, जैसे बीजाक्षर मंत्रों का भी आप इसमें सहारा ले सकते हो, लेकिन वो काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड ना हो, इसलिए जो यह मंत्र के 10 संस्कार है जो बहुत सरल है, जो मैंने आपके सामने प्रस्तुत किए, इससे आप अपने इष्ट मूल मंत्र को आप सिद्ध करके <clears throat> संस्कारित करके फिर इसका mantra jaap कीजिए और फिर इसका प्रभाव भी थोड़े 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 करके दिनों में देखेगा। अब बहुत सारे मंत्रों को ये चीज़ें करने की आवश्यकता नहीं है, जो अपने इष्ट देवता है उनके मंत्रों को कीजिए। या फिर आपको फिर भी ऐसा लगता है कि नहीं मुझे ये मंत्र रोज करना है तो मैं इसका भी ऐसे संस्कार करूंगा या करूंगी, तो वो आप कर सकते हो, उसमें कोई दोष नहीं है। अब इसका दूसरा भी एक प्रकार है कि मंत्र के 8 दोष या कभी-कभी मंत्र काम क्यों नहीं करते, उसमें क्या दोष है, उसके विषय के ऊपर या उस विषय पे हम बहुत जल्द बात करेंगे। आज का यह विषय आपके लिए कितना महत्वपूर्ण था, आज का यह विषय आपको क्या पसंद आया कि नहीं, क्या इस विषय में आपको ज्ञात था या नहीं, अवश्य आप कमेंट बॉक्स में इसी वीडियो के नीचे बता सकते हैं। अगर आपको यह विषय वीडियो पसंद आया हो, लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करके घंटी का चिन्ह दबाइएगा। बहुत जल्द मिलते हैं नए विषय और वीडियो के साथ, तब तक आप देखते रहिए कर्मकांड बाय आनंद पाठक मेरे साथ। ओम गणेश हर हर महादेव, जय सिया राम।